जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, remuneration interest received by partners, आपको पता होगा IncomeTax के अंदर आपका अलग-अलग स्टेटस हो सकता है। अगर आप इंडिविजुअल हैं तो आप पर्सन होंगे, अगर आप Partnership Firm हैं तो एफ होंगे, एलएलपी है तो एल होंगे, अगर आप एक कंपनी है पब्लिक लिमिटेड प्राइवेट लिमिटेड तो आप सी होंगे। दोस्तों आपके पैन कार्ड का फोर्थ करेक्टर मैं बता रहा हूँ, उससे डिफाइन होता है कि आपको कितना टैक्स लगेगा, आपकी क्या-क्या टैक्स रिक्वायरमेंट आपकी होने वाली है। बॉडी ऑफ इंडिविजुअल हो, एसोसिएशन ऑफ पर्सन हो, आर्टिफिशियल जुरिडिक्शन पर्सन हो, तो इस तरह से दोस्तों बहुत सारी चीज़ें होती हैं। हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप एक Partnership Firm चलाते हैं, अगर नहीं चलाते तो आपको फिर भी नॉलेज होनी चाहिए दोस्तों Partnership Firm के अंदर क्या होता है। आपको पता होगा Partnership Firm के अंदर डायरेक्ट 30% टैक्स लगता है। जितनी भी आप कमाई करेंगे उसके ऊपर आपको 30% टैक्स देना पड़ता है। लेकिन बहुत सारी Partnership Firm में देखने को आता है उनका जो नेट प्रॉफिट होता है साल के लास्ट में वो जीरो दिखाते हैं, चाहे उनकी टर्नओवर 1 करोड़ हो या 10 करोड़ हो, या बहुत ही नाम मात्र का प्रॉफिट दिखाएंगे। क्यों दिखाते हैं दोस्तों? क्योंकि वो Partnership Firm उसके अंदर जितने भी Partners काम कर रहे हैं, अगर हो सकता है उसके अंदर 2 पार्टनर हो, 3 हो, 4 हो, 5 हो, 6 हो, तो उन वो मेहनत करते हैं तो उनको वहाँ पे जो भी पैसा दिया जाता है वो Remuneration होती है। और उन Partners ने इस Firm के अंदर जो भी पैसा लगाया दोस्तों उसको हम इंटरेस्ट बोलते हैं, उसको, उसको यूज़ करने का। अगर मान लो पार्टनर अलग हैं और Partnership Firm अलग है, तो अगर पार्टनर ने 10 लाख रुपए Firm के अंदर लगाया है तो वो पार्टनर ये मांग सकता है कि ये पैसे मैंने Firm को दिए हैं, मैं Firm से इंटरेस्ट मांगूंगा। तो IncomeTax के अंदर क्या ट्रीटमेंट होता है, अगर किसी पार्टनर को Remuneration मिलता है कितना दे सकते हैं, इंटरेस्ट मिलता है कितना मिल सकता है, तो उनका टैक्स ट्रीटमेंट हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे मैंने आपको डिस्कस किया दोस्तों, Partnership Firm डिफरेंट है और Partners डिफरेंट हैं, दोनों की अलग-अलग आईटीआर भरी जाएगी, दोनों के अलग-अलग ही पैन कार्ड होंगे और दोनों के लिए अलग-अलग ही दोस्तों यहाँ पे रूल्स होते हैं। ये आपको बात समझ में आ गई है। अब हम बात करते हैं IncomeTax का section 40B बोलता है, IncomeTax Act 1961, Remuneration and interest. मैंने आपको बताया वो Partners मेहनत कर रहे हैं उस Firm के अंदर, तो Partnership Firm उन पार्टनर को मेहनतनामा Remuneration सैलरी के टाइप में देगी और उन्होंने जो पैसा लगाया उसके ऊपर ब्याज देगी। Paid to partners by the partnership firm, वो Partnership Firm उन Partners को देगी। May be deducted as expense, तो वो Firm का खर्चा है दोस्तों, Firm अपना खर्चा क्लेम कर लेगी। Firm के पास मान लो सारा खर्चा, अ, सारे के सारे खर्चे क्लेम करने के बाद 5 लाख रुपए का प्रॉफिट आता है, तो उसके अंदर से Remuneration और इंटरेस्ट पेड करके अगर वो जीरो कर लेती है तो Partnership Firm को कोई भी टैक्स नहीं देना है। तो इस तरह से दोस्तों, लेकिन ये खर्चा अपनी मर्जी से नहीं कर सकते हम, ये स्पेसिफाइड कंडीशंस होती हैं, उनको फुलफिल करना, पूरा करना बहुत ही ज़रूरी है। इंटरेस्ट और Remuneration दोस्तों Partnership Firm ने, Firm ने Partners को दे दिया है तो Firm का तो खर्चा क्लेम हो गया, लेकिन ये पार्टनर को जो मिला है वो इनके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा और उसको Income from पीजीबीपी के अंदर दिखाना पड़ेगा।
Partnership firm ने जीरो प्रॉफिट दिखा दिया और टैक्स भी उसका जीरो हो जाएगा, लेकिन Partners को जो भी दिया, Remuneration दिया, इंटरेस्ट दिया, वो उनको अपनी इनकम में जोड़ना पड़ेगा और उनको उसके ऊपर भी टैक्स देना पड़ सकता है। शेयर ऑफ प्रॉफिट दोस्तों, अगर मान लो आपने Partnership Firm, मैंने आपको बताया था एग्जांपल, पाँच लाख में से साढ़े चार लाख रुपए Remuneration इंटरेस्ट दे दिया, बाकी का जो पचास हज़ार रुपये बचा उसके ऊपर क्या होगा, तीस परसेंट का टैक्स है वो उसको देना पड़ेगा, जो कि पंद्रह हज़ार रुपये बनता है। तो इस पंद्रह हज़ार रुपये को अगर मान लो तीन पार्टनर हैं ए बी सी, तो तीनों को ये भी बट जाएगा पाँच हज़ार पाँच हज़ार पाँच हज़ार, इनकी पूंजी में जुड़ जाएगा दोस्तों। और इसके ऊपर क्योंकि Partnership Firm ने पहले से ही टैक्स पेड कर दिया है तो पार्टनर को कोई भी टैक्स इसके ऊपर नहीं देना है। इंटरेस्ट और Remuneration के ऊपर Firm ने टैक्स नहीं दिया तो पार्टनर को टैक्स देना है। नेट प्रॉफिट के ऊपर Firm ने टैक्स दे दिया तो पार्टनर को टैक्स नहीं देना है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों Remuneration जो होता है वो हम किसे दे सकता है, Partnership Firm किसे दे सकती है? Remuneration तो मेहनतनामा होता है, सैलरी होती है, जो काम करेगा उसे ही मिलेगा, ओनली टू वर्किंग पार्टनर। दोस्तों जो उसके अंदर एक्टिवली काम कर रहा है, कुछ साइलेंट पार्टनर भी होते हैं। और इंटरेस्ट किसे मिलेगा दोस्तों? इंटरेस्ट होता है वर्किंग हो या नॉन वर्किंग हो, जिसने पैसा लगा रखा है। बाबू भाई सबसे बड़ा पैसा है, अगर आपके पास पैसा है तो दुनिया बोलेगी कैसा है, तो अगर आपने पैसा लगाया है तो आपको इंटरेस्ट मिल जाएगा, अगर आपने मेहनत की है वहाँ पे तो आपको Remuneration मिल जाएगा। और प्रॉफिट दोस्तों आपकी पार्टनरशिप डीड के अंदर लिखा हुआ है कि इसको तो एक परसेंट प्रॉफिट मिलेगा, इसको नब्बे परसेंट मिलेगा, इसको नौ परसेंट मिलेगा, जो भी रेशियो होगा उसके हिसाब से अगर आप प्रॉफिट रखेंगे तो वो प्रॉफिट आपका बांट दिया जाएगा। अब Remuneration दोस्तों मैंने बताया सैलरी मेहनतनामा, वो कैसे होगा? Condition for claiming deduction of remuneration pay to partner, ये सैलरी बोनस कमीशन Remuneration हो सकता है वर्किंग पार्टनर को, जिस बंदे ने काम किया। और पार्टनरशिप डीड में लिखा होना चाहिए कि हम इसको पार्टनरशिप अगर ये काम करेगा तो इसको Remuneration देंगे। और एक लिमिट होती है दोस्तों IncomeTax में, उससे ज़्यादा ये नहीं जा सकता है। क्या लिमिट होती है? आपके बुक प्रॉफिट का कुछ परसेंटेज होता है। पहले तीन लाख रुपए के ऊपर दोस्तों या तो डेढ़ लाख रुपए, अगर आपका लॉस भी होता है तो भी डेढ़ लाख रुपए तक Remuneration आप दे सकते हैं, या बुक्स प्रॉफिट का नब्बे परसेंट, दोनों में से जो ज़्यादा है। बहुत बारी जगह तो दोस्तों विच एवर इज लोअर की छूट होती है यहाँ पे। यहाँ पे अगर मान लो आपका माइनस के अंदर एक लाख रुपए है, एक लाख रुपए का नुकसान हुआ दोस्तों, तो भी आप डेढ़ लाख रुपए का Remuneration Firm उसको Partners को दे सकते हो। जितने भी पार्टनर हैं उनको डेढ़ लाख रुपए, हर पार्टनर को डेढ़ लाख नहीं मिलेगा, एक मतलब मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए आप सारे पार्टनर को बांट सकते हो। ये तो मैंने बात की दोस्तों अगर आपका प्रॉफिट तीन लाख रुपए तक है, कईयों का प्रॉफिट चार लाख पाँच लाख दस लाख तक भी होता है, तो वो जो भी बैलेंस अमाउंट बचेगी उसके ऊपर आप साठ परसेंट तक का Remuneration दे सकते हो। तो मैं आपको कन्फ्यूजन हुआ है अगर तो मैं एग्जाम्पल दे देता हूँ। बुक प्रॉफिट है पाँच लाख रुपये दोस्तों, आपको पता होगा सेल करी, फिर आपने उसमें परचेज घटाई, जो भी किया आपका ग्रोस प्रॉफिट आ गया। इसके अंदर आपने सारे के सारे एक्सपेंसेस क्लेम कर लिए, जो खर्च जो आपका इसके बाद में प्रॉफिट आएगा वो बुक प्रॉफिट होगा। इसके अंदर अगर आपका पाँच लाख रुपए आया है तो मैंने आपको बताया इसके दो टुकड़ों में आपको कर लेना है, पहले तो तीन लाख रुपए तक, उसके बाद में ऊपर वाला जितना भी होगा, तो ऊपर वाला जितना भी होगा उस पर तो आपको साठ परसेंट है और नीचे वाले पे या तो डेढ़ लाख या नब्बे परसेंट, तीन लाख का नब्बे परसेंट हो गया दो लाख सत्तर हज़ार रुपये और उसके बाद वाले दो लाख पर साठ परसेंट हो गया एक लाख बीस हज़ार रुपये, दो सत्तर और एक बीस मतलब तीन लाख नब्बे हज़ार रुपये आप Remuneration दे सकते हैं। अगर आपने इंटरेस्ट पहले से दे दिया है दोस्तों, पाँच लाख रुपये का बुक प्रॉफिट था, तीन नब्बे आपने इनको Remuneration दे दिया, तो एक लाख दस हज़ार रुपये पर दोस्तों आपको IncomeTax देना पड़ सकता है। हो सकता है इसके अंदर से आप इंटरेस्ट वगैरह पेड करें, लेकिन आपको इतने रुपए के ज़्यादा आप Remuneration उनको नहीं दे पाते हो। तो मैंने आपको शुरू में बताया था आपकी मर्जी नहीं चलेगी कि कितना Remuneration उनको देना है। पहले तीन लाख पर नब्बे परसेंट, बाकी के अमाउंट पर साठ परसेंट से ज़्यादा आप Remuneration नहीं दे सकते हैं। दोस्तों सैलरी फिक्स अमाउंट होती है, लेकिन Remuneration है वो आपको इस मेथड से, जो कि आपको मैंने बताया था नब्बे परसेंट या साठ परसेंट, जो पहले तीन लाख रुपए पर बाकी के अबव पर, इस हिसाब से कैलकुलेट होगा। सैलरी में तो क्या होता है, किसी कर्मचारी को आप सैलरी देंगे पाँच हज़ार रुपये महीना, दस हज़ार रुपये महीना, पचास हज़ार रुपये महीना, वो आपकी फिक्स हो जाएगी और ये Remuneration आपका फिक्स नहीं होता है। अब हम बात करते हैं इंटरेस्ट। दोस्तों पैसा यूज करने का जो भी इंटरेस्ट होता है, कंडीशन क्या है उसकी, ये पेड करेंगे पार्टनर को जिसने पैसा लगा रखा है। It should be authorise, partnership deed में लिखा होना चाहिए कि हम पार्टनर को ब्याज देंगे, और ये बारह परसेंट पर एनम मतलब एक रुपये सैकड़े के हिसाब से ही होगा, उससे ज़्यादा आप नहीं दे सकते हो, उससे कम आप दे सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों मैंने आपको कोशिश की कि आप Partnership Firm के अंदर क्या टैक्स के रूल होते हैं, उनको Remuneration या इंटरेस्ट का क्या taxation होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है और हमारा हौसला बढ़ जाता है। ऐसी कोई चीज़ डिस्कशन से रह गई हो या आपका कोई डाउट हो, क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, तो आप हमें कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जो Partnership Firm के बारे में जानना चाहता है या कुछ नॉलेज रखना चाहते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपको। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।